मदपरदेश में 17 साल तक सत्ता सुख भोगने वाले शिवराज सिंग चोहां से इस बार सत्ता चीन ली गई है MP में मामा शिवराज के साथ मोदी और शाह ने बड़ा खेल कर दिया है मदपरदेश में मुखमंतरी की कुरसी कौन संभालेगा इसे लेकर कई दिनों से जारी सस्पेंस आज खत्म हो गया है बीजेपी दल की बैठक में मोहन यादो के नाम पर मोहर लग गई है शुराज सिंग चोहां ने ही मोहन यादो के नाम का प्रस्ताव रखा था शुराज सिंग चोहां के साथ MP में बड़ा खेल हो गया नतीजे घोशित होने के बाद से शुराज सिंग चोहां खुद सियंपत का बड़े दावेदार माने जा रहे थे लेकिन अब सूबे की कमान मोहन यादो के हाथों में होगी मोहन यादो उज्जेंद दक्षन से तीसरी बार विधायक चुने गए हैं यादो जुलाई 2020 से 2023 तक राजस सरकार में उच्च सिक्षा मंत्री रहे हैं और वो 2013 से लगातार विधायक हैं इसके साथ ही पार्टी ने सीम के साथ डिप्टी सीम के नाम का भेलान किया है राजेंदर शुकल और जगबीर देवडा डिप्टी सीम होंगे जबकि नरेन सिंग तो मर विधान सभा अध्यक्ष होंगे इस एहम फैसले से बीजेपी आलाकमान ने आज भोपाल में परवेक्षकों की एक टीम भेची थी जिसमें हर्याना के मुखमंत्री मनुहर लाल खटर, आशा लाकडा और के लक्षमर के नाम शामिल है बोपाल पहुचने के बाद मनुहर लाल खटर मुखमंत्री आवास पहुचे थे इसके बाद उन्होंने सबसे पहले शुरासिंग चोहान से मुलाकात की थी बताईए जा रहा था कि खटर बीजेपी आलाकमान का फर्मान लेकर दिल्ली से बोपाल पहुचे थे खटर के बोपाल पहुचने के बाद भी नडड़ा लगातार उनके संपर्क में थे पार्टी कार्याले में जहां विधायक दल की बैठक चल रही थी वहीं पार्टी ऑफिस के बाहर प्रधात पटेल और शुरासिंग चोहान के समर्थक नारेबाजी कर रहे थे अब आपको बता दे कि मुखमंतरी की रेस में सियम शुरासिंग चोहान के साथ जोतिरादित्य सिंधिया, नरेइन सिंग तोमर, कैलाश विजेवरगिये, पहलात पटेल और खुद प्रधेश अध्यक्ष बीडी शर्मा के नाम शामिल थे उधर सियम के नाम के एलान से पहले प्रहलात पटेल के आवास की सुरक्षा बढ़ा दी गई थी, अब आपको बता दे कि मदप्रदेश में बीजेपी ने विधान सभा चुनाओं में 163 सीटों पर जीत हासिल की है, जबकि कमलनात के चेहरे पर चुनाओं लड़ रही अंग्विस को महज 66 सीटों पर जीत हासिल हुए है, डीबी लाइप के रिपोर्ट